क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से। क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।
गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर। गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः।
नमस्कार दर्शकों, मैं पंडित चंदन शांडिल प्रतिदिन की तरह एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी के अपने एवं बेहद ही खास कार्यक्रम kundli darshan में। और आज kundli darshan के इस विशेष साप्ताहिक राशिफल विशेषांक कार्यक्रम में बात करेंगे 10 सितंबर 2018 से लेकर 16 सितंबर 2018 के साप्ताहिक राशि फल के बारे में। जी हाँ, इस कार्यक्रम में जानेंगे कि कैसा गुजरेगा आपका पूरा सप्ताह, क्या है ग्रह नक्षत्र और सितारों की चाल, क्या होगा इस सप्ताह आपके राशि का हाल। लेकिन शुरुआत करें सबसे पहले मेष राशि से, फिर क्रमशः बारी बारी से होते हुए अंतिम राशि मीन राशि वालों के राशिफल के बारे में बात करें। उससे पहले जिन दर्शकों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर पाए वो वीडियो के नीचे लाल कलर के बटन से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। उसके बाद बगल में एक बेल आइकॉन का घंटी का बटन आपको दिखेगा, उसे भी प्रेस कर दें, जिससे आपको इस चैनल पर अपलोड होने वाली सभी वीडियो की जानकारी सबसे पहले प्राप्त हो जाए। और वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले मेष राशि से। मेष राशि वाले सप्ताह के शुरुआती समय में आपके विचारों में असमंजस की स्थिति रह सकती है। किसी भी कार्य में शारीरिक ऊर्जा एवं दिमाग आपको कुछ अत्यधिक लगाना पड़ सकता है। इस सप्ताह में नए व्यक्तियों से आपको मिलने का अवसर प्राप्त होगा। कामकाज एवं प्रोफेशनल मोर्चे पर आप अपने परिचितों की संख्या में वृद्धि के लिहाज से आपके लिए समय बहुत अनुकूल दिख रहा है। निसंतान जातकों के लिए संतान प्राप्ति का उत्तम समय है। शेयर बाजार में योजनापूर्वक उठाया गया कदम आपको लाभ दे जाएगा।
संतान के लिए प्रोफेशनल एजुकेशन में सफलता के योग दिख रहे हैं। प्रेमी जोड़े के लिए यह सप्ताह काफी अच्छा रहने वाला है। इस सप्ताह आपके रिश्तों की बात आपके परिवार वालों तक पहुंच सकती है और उनके तरफ से मंजूरी भी मिल सकती है तथा बहुत जल्द आप लोग वैवाहिक बंधन में बदलने वाली प्रक्रिया में संलिप्त हो जाएंगे। अविवाहित लोगों के लिए विवाह योग कोई प्रस्ताव सामने आ सकता है। तो चलिए अब बात करते हैं अगली राशि वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले सप्ताह की शुरुआत में प्रतिकूल स्थिति और कलेशपूर्ण वातावरण का सामना आपको करना पड़ सकता है। मानसिक चिंता एवं परेशानियां आपके मन में घिरी रह सकती है। व्यापार में कुछ हद तक हानि के भी योग दिख रहे हैं। आपके ऊपर कोई झूठा आरोप या आक्षेप लगा सकता है। इस हफ्ता बदनामी का खास करके विशेष खतरा बना हुआ है। अनुकूल समय नहीं होने से प्रतिकूल परिस्थितियां पैदा हो सकती है। विद्यार्थियों को पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित किए रहना जरूरी रहेगा। स्टॉक मार्केट में सावधानीपूर्वक इन्वेस्ट में इन्वेस्टमेंट करें और बिना सोचे विचारे किया गया निवेश आपके लिए भविष्य में खतरनाक साबित हो सकता है। हेल्थ का ध्यान रखना आवश्यक है। अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना भी जरूरी है आपके लिए। छोटी-छोटी बातों में आप गुस्सा करना बंद कर दें और यदि किसी भी प्रकार का स्वास्थ्य संबंधी समस्या आपको होता है तो इस सप्ताह में डॉक्टर की सलाह लेना ना भूलें। इन सभी समस्याओं से बचने के लिए इस सप्ताह आपको पूरे सप्ताह भर बजरंग बाण का पाठ करना और पीपल के वृक्ष में जल अर्पित करना आपके लिए अत्यंत उत्तम रहेगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले सप्ताह के शुरुआत में जो लोग कमीशन या दलाली के काम से जुड़े हैं उनको आर्थिक लाभ मिलने के योग दिख रहे हैं। परिवार के साथ पिकनिक पर भी जाने के लिए आपका मन कर सकता है और हो सकता है आप चले जाएं। संतान की प्राप्ति इच्छुक दंपतियों के लिए यह सप्ताह अच्छे योग बना रहे हैं। प्रेम संबंधों में आपका मधुरता में वृद्धि होने के संकेत दिख रहे हैं। इस सप्ताह में कम मेहनत में अधिक फल मिलने का योग भी बन रहा है। संपत्ति संबंधी काम आपके आगे बढ़ेंगे।
और इस सप्ताह में आपको कुछ अच्छी खबर भी सुनने को मिल सकती है। स्वास्थ्य आपका उत्तम बना रहेगा तथा आपका शत्रु आपसे परास्त होगा, कमजोर होगा। मां के प्रति स्नेह आपका बढ़ने वाला है। छात्रों को यह सप्ताह अध्ययन में सफलता दिलाने वाला सिद्ध होगा। सप्ताह के मध्य में आपके कार्यों में विघ्न बाधा आने की आशंका है। अप्रिय घटना कुछ घट सकती है, इसलिए सावधान रहें। निरर्थक कार्य करते समय आप अपने समय को व्यतीत ना करें, नहीं तो अकारण परेशानी भी हो सकती है। कोशिश करें कि धार्मिक यात्रा या आध्यात्मिक क्षेत्र से अपने आप को जोड़ने का प्रयास करें, इससे आपके घर में सुख शांति बनी रहेगी। अब आइए बात करते हैं अगली राशि कर्क राशि। कर्क राशि वाले, यह सप्ताह आपके लिए बहुत ही अच्छे अवसर प्रदान करवाएगा। सप्ताह की शुरुआत में आपको वह अवसर मिलेगा जिसका कि आप काफी लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं। मानसिक शांति मिलने वाली है। दीर्घकालिक चिंता भी समाप्त हो जाएगी। आप भागदौड़ ज़्यादा नहीं कर पाएंगे। परोपकार या दयालुता के कारण आपके द्वारा किया गया कार्य आपको लाभ पहुंचाएगा। सरकार से वित्तीय लाभ मिलने की संभावना दिख रही है। आंखों की समस्या होने की भी कुछ हद तक योग नजर आ रहे हैं, इसलिए सावधान रहें। घरेलू रिश्तों में सुधार आ जाएगा। आपकी आर्थिक स्थिति पहले से बेहतर होगी, लेकिन आपके स्वभाव में कुछ उग्रता आ सकती है, इसलिए अपने गुस्से पर नियंत्रण रखें। आप कारोबार या कामकाज में इस सप्ताह में कुछ अहम निर्णय ले सकते हैं। धन से संबंधित विवाद किसी के मध्यस्थता से हल हो सकता है। आपकी वित्तीय योजना सफल होगी। इस समय के दौरान यात्रा करना आपके लिए यह हफ्ता फायदेमंद दे सकता है। अब चलिए बात करते हैं अगली राशि सिंह राशि। सिंह राशि वाले सप्ताह के शुरुआत में आपके प्रभुत्व और साहस में वृद्धि होगी। स्वास्थ्य के लिहाज से यह सप्ताह बहुत अच्छा रहेगा। इस सप्ताह बिजनेस करने वालों को कोई बहुत बड़ा ऑर्डर मिल सकता है। नौकरी करने वाले लोगों के लिए उनके सीनियर उनके कामकाज से खुश रहेंगे। अटके हुए सरकारी कामों में सफलता मिलने की योग बन रहे हैं।
लेकिन आप अपने गुस्से पर अंकुश बनाए रखें। कार्यस्थल पर आपके सहयोगियों और मित्रों का साथ मिलेगा। आर्थिक मामलों में आपका हाथ तंग रह सकता है। इस अवधि में आप अपनी योग्यता और क्षमता का समुचित लाभ उठा पाएंगे। आपको नौकरी में भी अच्छे अवसर प्राप्त होने के योग बन रहे हैं। किसी अच्छे कार्य का परिणाम आपको धन के रूप में प्राप्त हो सकता है। जीवन साथी से हुई कलह का निवारण हो जाएगा और इस सप्ताह आपके लिए कुल मिलाकर अच्छा जाएगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि कन्या राशि। कन्या राशि वाले पंचम स्थान में फिलहाल केतु और मंगल के होने से प्रेम संबंधों में आगे बढ़ने में भी आनंद नहीं रहेगी। शुरुआत के समय में चंद्रमा की स्थिति बहुत ज़्यादा शुभ नहीं होने के कारण आपके नए संबंधों को शुरुआत करने के लिए यह समय अनुकूल नहीं है। प्रोफेशनल मोर्चे पर भी जो स्थिति अभी यथावत बनी हुई है उसे बनाए रखें, ज़्यादा फेरबदल करने की कोशिश ना करें, यह आपके लिए घातक होगा। सप्ताह के मध्य में आप नए कार्य का प्रारंभ कर सकते हैं और फ्रीलांसिंग और फुटकर कामकाज मिलने से आपकी अपनी आर्थिक उन्नति का योग दिख रहा है। फिलहाल संभव हो तो बचत करके अपने आर्थिक भविष्य को सुरक्षित करने के लिए किसी अच्छे योजना में निवेश करने की आप कोशिश करें। सेल्स और मार्केटिंग, शिक्षा, कंसल्टेंसी जैसे कार्यों से जुड़े लोगों के लिए सप्ताह का यह चरण बहुत ही बढ़िया रहने वाला है और इसमें आपको प्रगति भी प्राप्त होगी। अंतिम दिन आपके आमदनी के नए द्वार खोलने पर योग उपलब्ध नजर आ रहा है। आमदनी के लिए आपके द्वारा किए गए तमाम प्रयासों में मेहनत की तुलना में आपको सफलता अधिक प्राप्त होगी। अब आइए बात करते हैं अगली राशि तुला राशि। सप्ताह की शुरुआत में धन लाभ के कुछ अच्छे अवसर आपको प्राप्त होंगे। पूर्वजों के द्वारा उपार्जित संपत्ति अथवा पुश्तैनी संपत्ति से संबंधित मामले आपके पक्ष में आने की संभावना बन रही है। कुल मिलाकर आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। आपके तरक्की हेतु किए गए प्रयास में आपको सफलता प्राप्त होगा। सफलता के इस चरण में आप अपने आप में प्रफुल्लित महसूस कर पाएंगे। सप्ताह के मध्य में कुछ मुश्किलों का सामना आपको करना पड़ सकता है। मानसिक व्याकुलता, अधीरता और निर्णय शक्ति का अभाव जवाबदार कहा जाएगा।
धन हानि की संभावना को देखते हुए धन के आने एवं जाने पर तेज नजर रखें। सरकारी कामकाज में किसी प्रकार की कोई तकलीफ पैदा हो सकती है। मेहनत से आप इसे सुधारने में सफल रह सकते हैं। आत्मविश्वास में कमी आपके लिए इस सप्ताह थोड़ी सी चिंता वाली बात दिखा रही है, इसलिए अपने आत्मबल को मजबूत बनाने की प्रयास करें और कोशिश करें कि प्रतिदिन सुबह के समय भगवान सूर्यदेव को नमस्कार करें, इससे आपका आत्मबल ऊंचा रहेगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले कहा जाता है जिसकी शुरुआत उत्तम हो उसका अंत भी उत्तम होगा। इस सप्ताह की शुरुआत ही आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है, इसलिए आप सप्ताह के अंत को भी उत्तम मानकर चल सकते हैं। नए काम करने के लिए समय बहुत अनुकूल है। आपके साहसपूर्वक निर्णय लेने के कारण आपकी कार्यक्षमता में वृद्धि होगी। महत्वपूर्ण कार्य की जवाबदेही आपको सौंपी जा सकती है, हालांकि उसमें आपको आर्थिक फायदे के अवसर भी प्राप्त होंगे, इसलिए विशेष तनाव लेने की आवश्यकता नहीं है। आप मात्र अपने काम करने पर ध्यान दें। आपके ज्ञान और प्रबंधन कला से प्रत्येक व्यक्ति प्रभावित होगा। सप्ताह के मध्य में आपकी मानसिकता में और भावनाओं में कुछ बदलाव आ सकता है। आप अपने कार्यों की प्राथमिकता तय कर पाएंगे। अपनी काम करने की गति में आप तेजी लाएंगे। आर्थिक योजना बहुत ही अच्छे तरीके से आप बना पाएंगे और आर्थिक स्थिति आपके लिए उत्तम रहेगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि धनु राशि। धनु राशि वाले सप्ताह के आरंभ और उत्तरार्ध का समय आपके लिए अधिक अनुकूल रहेगा, अर्थात कि सप्ताह का शुरुआत और सप्ताह का अंतिम समय आपके फेवर में है। पिता के साथ संबंधों में सुधार आएगा। विदेश गमन अथवा उस दिशा में दस्तावेजी कार्रवाई के लिए समय आपके अनुकूल है। इस सप्ताह आपके मान सम्मान में भी वृद्धि होने वाली है। लंबी अवधि की उपलब्धियों और भविष्य में आर्थिक सुरक्षा प्राप्त करने के लिए आप कुछ प्रयत्नशील हो सकते हैं। इस सप्ताह आप अपने निजी हितों का भी विचार कर पाएंगे।
जो लोग राजनीति क्षेत्र से जुड़े हैं उनके वर्चस्व और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। अपने के साथ संबंधों में आत्मीयता बढ़ने वाली है, रिश्तों में मधुरता बढ़ने वाली है। पिता के साथ संबंधों में मतभेद थोड़ा बहुत हो सकता है, लेकिन बाकी सदस्यों के साथ आपका संबंध मधुर रहेगा। जरूरत से ज्यादा मीठा आपको खाना खाने से बचना चाहिए, इससे शुगर, मधुमेह जैसी बीमारी का खतरा आपके ऊपर हो सकता है। तथा इसके साथ ही पेट से संबंधित रोग भी इस सप्ताह आपको कुछ हद तक परेशान कर सकता है। पार्टनरशिप में काम करने वाले लोगों के लिए यह सप्ताह अच्छा है। अब आइए बात करते हैं अगली राशि मकर राशि। मकर राशि वाले सप्ताह की शुरुआत में ही आप जिस अच्छे अवसर के इंतजार कर रहे हैं वो आप प्राप्त कर पाएंगे। इस सप्ताह आपको मानसिक शांति की प्राप्ति होगी। लंबे समय की चिंता का अंत हो जाएगा और आप अधिक भागदौड़ नहीं करेंगे। कोई परोपकार या फिर दया का कार्य आपके हाथों से हो पाएगा। सरकार की तरफ से भी आर्थिक लाभ मिलने की संभावना दिख रही है। आंखों की तकलीफ होने की संभावना है, इसलिए इस तरफ आपका ध्यान होना चाहिए। पारिवारिक संबंधों में सुधार होगा। आपकी आर्थिक स्थिति पहले से मजबूत होगी, लेकिन आपके स्वभाव में कुछ हद तक उग्रता रह सकती है, इसलिए इस पर नियंत्रण रखें। आपके व्यापार धंधे अथवा कामकाज में कुछ आप इस सप्ताह में उससे संबंधित कोई महत्वपूर्ण निर्णय ले सकते हैं। संपत्ति संबंधी जो विवाद है उसे किसी थर्ड पर्सन के मदद से आपको हल मिलता हुआ नजर आएगा। आपकी आर्थिक योजना सफल होगी और इस सप्ताह में यात्रा आपके लिए फायदेमंद रहेगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले इस सप्ताह के शुरुआती चरण में जमीन जायदाद के दस्तावेजों, भागीदारी के करार अथवा संयुक्त उद्यम से संबंधित किसी भी कागज पर हस्ताक्षर करने में सावधानी बरतें। अर्थात कि किसी भी प्रकार के जरूरी महत्वपूर्ण कागज पर, डॉक्यूमेंट पर सिग्नेचर करने से पहले उसको अच्छी तरीके से जांच परख लें। शुरुआत में तन और मन का मेल आपके स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से उत्तम रहेगा, परंतु सप्ताह के मध्य में कामकाज के अधिक बोझ और दौड़ धूप के कारण आप शारीरिक और मानसिक थकावट महसूस कर पाएंगे।
तब आपको योग और ध्यान का सहारा लेना चाहिए, इससे आपको शांति महसूस होगी। पर्याप्त आराम करना आपके लिए जरूरी है, नहीं तो आपके स्वास्थ्य बिगड़ने की संभावना दिख रही है। खाने पीने में भी विशेष ध्यान रखें। संभव हो तो किसी एकांत स्थल पर थोड़ा समय व्यतीत करें। नए प्रोजेक्ट वर्क अथवा असाइनमेंट पर आपको काम करना है तो बहुत शांत दिमाग से करें, इसको मेंटली टेंशन ना बढ़ने दें। विद्यार्थियों को उनके पढ़ाई में कुछ अच्छे सहयोग मिलने का इस सप्ताह में संकेत दिख रहे हैं। आपको सकारात्मक ऊर्जा भी प्राप्त होगी। सप्ताह का अंत के समय भाग्य आपका साथ देगा और आप हर क्षेत्र में आगे बढ़ेंगे। आर्थिक लाभ मिलने की भी संभावना बन रही है। हालांकि नौकरी पेशा लोगों को फिलहाल सावधानी बरतना जरूरी है। अब आइए बात करते हैं सप्ताह का अंतिम राशिफल, मीन राशिफल। मीन राशि वाले, आपकी शारीरिक क्षमता में वृद्धि होगी। मित्र और रिश्तेदारों के साथ संबंधों में मधुरता आएगी। आप मनपसंद कार्य में व्यस्त रह सकते हैं। काम के साथ साथ कुछ मौज शौक को भी आप प्रधानता इस सप्ताह में दे सकते हैं। तारीख 10, 11 और 12 के दोपहर तक कामकाज के भागदौड़ में आप अपने स्वास्थ्य पर ध्यान अवश्य दें। अपना कार्य उत्तम योजना पूर्वक ढंग से आप इस सप्ताह कर लेंगे। शांति और धैर्य से घर और ऑफिस में रुके हुए काम को पूरे कर लेंगे और जरूरी काम आपका इस सप्ताह पूरा हो जाएगा। लेकिन आपको अपनों से या किसी गुप्त शत्रु से सतर्क रहने की आवश्यकता है। कोई धोखा मिलने का योग भी दिख रहा है। इस सप्ताह कोशिश करें अपने अंदर अहंकार ना आने दें, क्योंकि व्यक्तिगत अहंकार से आपका बनता हुआ कार्य भी बिगड़ सकता है। व्यावसायिक दृष्टि से लिया गया निर्णय आपके लिए कोई गलत साबित ना हो जाए, इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना चाहिए। खास करके जो लोग शेयर बाजार या लॉटरी से संबंधित क्षेत्र से जुड़े हैं या निवेश करते हैं, उनको इस सप्ताह निवेश करने से पहले विशेष ध्यान रखने की जरूरत है, नहीं तो कुछ हानि के योग भी दिख रहे हैं। लेकिन सप्ताह के अंत में आपको हर तरफ से शुभ समाचार प्राप्त होगा। आप अपने अंदर ऊर्जा और स्फूर्ति महसूस कर पाएंगे। घर में किसी भी नए कार्य का शुभारंभ करने के लिए सप्ताह का अंतिम समय आपके लिए अनुकूल है।
तो दर्शकों, आपने देखा क्या कहता है आपका इस सप्ताह का संपूर्ण साप्ताहिक राशिफल। इसी प्रकार से ज्योतिष एवं धर्म से जुड़े अनेक महत्वपूर्ण रहस्यपूर्ण बातों की जानकारी प्राप्त करने के लिए जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी अगले कार्यक्रम में, तब तक के लिए नमस्कार, जय माता दी, राधे राधे।
क्या कहती है आपकी राशि, जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।